अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? My name is Rayan Malik. I am here to teach you physics class 9th। आज हम पढ़ने जा रहे हैं चैप्टर नंबर 6 का Topic 6.2 Energy. तो आइए चलते हैं बोर्ड की तरफ। चैप्टर नंबर 6 का नाम है work and energy. Previous lecture में हमने स्टडी किया था कि Work क्या होता है। जब आप फोर्स लगाएं और डिस्प्लेसमेंट कवर करें तो आपका Work डन हो जाता है। अगर आप फोर्स लगाएं और डिस्प्लेसमेंट कवर ना करें तो Work डन नहीं होता। अब Work डन जोन सा भी हो रहा है, ऑब्वियसली वहां कोई ना कोई Energy जरूर यूज हो रही है। Energy होगी तो ही कोई काम होगा, अदरवाइज Energy के बगैर कोई काम नहीं हो सकता। तो Energy स्टार्ट करते हैं। Energy की डेफिनेशन है, it is the ability to do work. Energy ऐसी चीज है जो कोई भी Work परफॉर्म करवाती है। ठीक है, अब इसके हम एग्जांपल स्टडी करते हैं। जैसा कि water running down the stream has the ability to do work. एक पानी जो कि बहता हुआ आ रहा है, कहीं से नीचे आ रहा है, ठीक है, तो ये बहता हुआ पानी भी जब नीचे आता है तो इसमें भी Energy होती है और ये भी बहुत से Work जो है वो परफॉर्म कर सकता है। ठीक है, जैसा कि हमारे जब पानी बहता हुआ आ रहा होता है और नीचे टरबाइंस लगी हुई होती हैं और वो टरबाइंस पे जब पानी फॉल करता है तो वो टरबाइंस रोटेट करती हैं और उस रोटेट करने की वजह से इलेक्ट्रिकल Energy प्रोड्यूस होती है। ठीक है, तो अब आप यहाँ पर हो क्या रहा है कि पानी में Energy थी तो पानी ने टरबाइंस को रोटेट करवाया और जैसे ही वो टरबाइंस रोटेट हुई वहां पर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो गई। ठीक है, अब इसका मतलब ये है कि यहाँ पर ये जो हमारी Energy है ये है मैकेनिकल Energy जो टरबाइंस के ऊपर फॉल कर रही थी। ठीक है, तो मैकेनिकल Energy किस में कन्वर्ट हो रही है? इलेक्ट्रिकल Energy में। तो यहां से हमें एक चीज और भी पता चल गई कि Energy जो है वो एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म के अंदर कन्वर्ट भी की जा सकती है। ठीक है, आप Energy को किसी भी फॉर्म की Energy को आप दूसरी फॉर्म में आप इजीली कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब मजीद हम टाइप स्टडी करते हैं। Energy की types: heat energy, light energy, electrical energy, mechanical energy and chemical energy. ठीक है, तो हम बेसिकली मैकेनिकल Energy को हम अब स्टडी करेंगे और इसको स्टडी करने के लिए हम जाते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ। मैकेनिकल Energy को फर्दर दो मेन स्ट्रीम्स में डिवाइड कर दिया गया है, kinetic energy and potential energy. आज हम स्टडी करेंगे 6.3 topic kinetic energy.
Kinetic energy की definition, the energy possessed by a body due to its motion is called kinetic energy. मैंने यहां पे वर्ड अंडरलाइन किया है मोशन। जिस भी चीज में मोशन होगा, हरकत में होगी, उसमें Kinetic Energy होगी, ठीक है। कोई भी चीज चाहे वो अगर हरकत कर रही है, मोशन में है, तो वहां पर Kinetic Energy मौजूद है, ठीक है। अब जैसे फॉर एग्जांपल हम विंड की बात करते हैं, विंड अगर कोई हवा चल रही हो, मोशन में हो, हरकत में हो, तो उसे हम विंड कहते हैं। और अब आप देखें कि ये एक विंड जो है ये कौन कौन से Work परफॉर्म कर सकती है। ऑब्वियसली इसमें Energy है तो ये कोई ना कोई Work परफॉर्म कर रही है, ठीक है। अब ये विंड जो है, सेलिंग बोट्स, आपने बोट्स देखी होंगी, ठीक है, इस तरह की, जब हवा चलती है तो हवा इन बोट्स को अपनी डायरेक्शन में लेकर जाती है, ठीक है। तो ये सेलिंग बोट्स जो हैं ये किसकी वजह से मूव कर रहे हैं? विंड की वजह से मूव कर रहे हैं। अब विंड में इसका मतलब ये है कि Energy है तो वो इसको मूव करवा रहा है। सेम ऐसी अगर हम सेकंड देखें तो मूविंग वाटर, आपको पानी चलता हुआ नजर आता है, ठीक है। अब पानी जब आपको चलता हुआ नजर आ रहा होता है, इसका मतलब यह है कि उसके ऊपर हवा चल रही है, विंड वहां पर मौजूद है, तो वो उसको मूव करवा रही है, ठीक है। तो ऑब्वियसली विंड में Kinetic Energy है तो वो उस पानी को मूव करवा रही है। सेम ऐसी अगर हम देखें ड्राइविंग मिल्स, आपने देखा होगा विंड मिल्स जो होती हैं, विंड मिल्स में फैंस लगे हुए होते हैं बहुत बड़े बड़े, ठीक है। हवा चलती है, उस हवा की वजह से, हवा के प्रेशर की वजह से, उसकी स्पीड की वजह से वो फैंस जो हैं वो घूमना शुरू हो जाते हैं। अब जब वो फैंस घूमते हैं तो उसी वजह से वहां पर इलेक्ट्रिसिटी जो है वो आप प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। अब विंड से आप क्या कर रहे हैं? इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है। तो विंड से, विंड क्या है? Mechanical energy. आप मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट कर रहे हैं इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, ठीक है। I hope आपको ये सब क्लियर हो गया होगा Kinetic Energy क्या होती है। ऐसी एनर्जी जिसमें मोशन आ जाए, ठीक है। किसी भी चीज में मोशन हो तो आप कह सकते हैं कि इसमें Kinetic Energy मौजूद है, ठीक है। इसको समझने के लिए अब चलते हैं नेक्स्ट बोर्ड की तरफ। Let's suppose हम एक एग्जांपल लेते हैं कि एक बॉडी है जिसका मास m है, मैं इस पर Energy लगा रहा हूं और Energy लगाई, फोर्स लगाई मैंने इसके ऊपर, ठीक है, और ये बॉडी मूव करके यहां पर आ गई अब इसने इतना डिस्टेंस इसने कवर कर लिया, जिसको हम डिनोट करते हैं एस के साथ। ऑब्वियसली जब ये बॉडी मूव करके यहां पर आ रही थी तो इसकी कोई खास वेलोसिटी भी होगी, ठीक है, कोई ना कोई स्पीड भी होगी इसकी, ठीक है। अब that's mean जब फोर्स लगाई और बॉडी ने डिस्प्लेसमेंट कवर किया और वो यहां तक आ गई, इसका मतलब ये है कि हमारा Work डन हो गया है, ठीक है, work done by it due to motion, ठीक है, उसकी हरकत करने की वजह से Work डन हो गया है। अब क्योंकि वो मोशन करके वो ऑब्जेक्ट जो है वो दूसरी जगह पहुंचा है, that means कि उस बॉडी में क्या है, Kinetic Energy है। Is it clear? ठीक है। अब अगर हम फर्दर इसको डेरिवेशन इसकी करें फर्दर, अगर kinetic energy is equals to work done, as you all know work done is equal to F S, जो कि हमने पिछले लेक्चर में भी स्टडी किया था, W is equal to F S। इसको मैं इक्वेशन दे रहा हूं, इक्वेशन नंबर 1, ठीक है। अब जब इस ऑब्जेक्ट ने शुरू में स्टार्ट में मूव करना शुरू किया था तो इसकी कोई ना कोई इनिशियल वेलोसिटी भी होगी। Let's suppose हम कहते हैं वो वेलोसिटी v है, ठीक है। अभी हमें नहीं पता कि वो वेलोसिटी स्पीड कितनी थी, हमने let's suppose कर लिया कि इनिशियल वेलोसिटी इसकी v है, ठीक है। अब ये ऑब्जेक्ट जब मूव करके जा रहा था तो ऑब्वियसली ऑपोजिट इसको फ्रिक्शन भी एक्ट कर रही है इस पे। जब फ्रिक्शन जो है वो किसी भी चीज में किसी भी चीज को रोकती है, रुकावट पैदा करती है, उस चीज को रोकती है, ठीक है। अब जब फ्रिक्शन इसको रोकेगी तो ये ऑब्जेक्ट यहां पर आकर स्टॉप हो जाएगा, रुक जाएगा, ठीक है। जैसे ही ये ऑब्जेक्ट यहां पर रुक जाएगा, इसकी जो फाइनल वेलोसिटी है VF, हम कह सकते हैं कि वो जीरो है, ठीक है। ऑब्जेक्ट रुक गया है, ऑब्वियसली मूव नहीं कर रहा, तो उसकी स्पीड क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। क्लियर? अच्छा, आपने second Newton second law of motion आपने पढ़ा है, that is F is equals to ma, ठीक है, Newton second law of motion. इसमें हम बात करते हैं एक्सेलरेशन की। ऑब्वियसली जब बॉडी मूव कर रही है, अगर उसमें वेलोसिटी वो पोजेस कर रहा है, that mean कि वहां पर एक्सेलरेशन भी है, क्योंकि change in velocity with respect to time is called acceleration, ठीक है। वेलोसिटी शुरू में उसकी कुछ थी, फाइनल वेलोसिटी उसकी कुछ थी, that mean velocity में चेंज हो रहा है, तो वहां पे एक्सेलरेशन भी मौजूद होगा। अब हम एक्सेलरेशन की अगर हम बात करें तो m यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है, तो ये इधर आके डिवाइड हो जाएगा, तो हम लिख सकते हैं a is equals to F over m, ठीक है। मैं यहाँ पर माइनस साइन ऐड कर रहा हूं, ये जो माइनस साइन है, this negative sign shows that it oppose the motion, कि ये उसके मोशन को अपोज कर रही थी ड्यू टू the friction, ठीक है, उसको स्टॉप कर रही है बॉडी को, तो ये नेगेटिव साइन उसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। अच्छा, अब हमने पढ़ लिया a is equal to minus F over m। अब हम डिस्कस करते हैं, आपने थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन पढ़ी है, ठीक है। तो अगर हम थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन अगर हम रिकॉल करें, वो क्या थी? That is 2as is equal to, इस s को हम कैपिटल कर लेते हैं क्योंकि ये डिस्प्लेसमेंट शो कर रहा होता है, VF का square final velocity square minus initial velocity square. This is your third equation of motion जो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। अब एक्सेलरेशन हमने कहा acceleration is equals to minus F over m, तो इसको हम रिप्लेस कर देते हैं इसकी जगह पर एक्सेलरेशन की value that is minus F over m। Then S is equal to final velocity जो हम ऑलरेडी कह चुके हैं कि वो जीरो है, zero square minus initial velocity, ये भी हम कह चुके हैं कि it is some velocity v, तो इसको यहां पर हम इसकी जगह पुट करके इसका स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि vf का स्क्वायर था तो जीरो का स्क्वायर, vi का स्क्वायर था तो v का भी स्क्वायर हो जाएगा। इसको फर्दर सॉल्व करें अगर हम, तो ये इसको मल्टीप्लाई करें, ये हो जाएगा minus 2fs over m is equal to 0 square 0 minus v square, ठीक है। अगर इसको हम फर्दर सॉल्व करें तो ये हो जाएगा minus 2fs over m is equals to minus v square, ठीक है। अब यहाँ पर माइनस इस माइनस से कैंसिल आउट हो जाएगा। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो m यहाँ पर डिवाइड हो रहा है, m वहां जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, 2f के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है तो वो उधर आकर डिवाइड हो जाएगा। इसको हम यहीं पर कर लेते हैं साथ, ठीक है। मैं लाइन ड्रॉ कर रहा हूं, m वहां जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, it becomes Fs is equals to 1/2 mv square, ठीक है। Now compare kinetic energy is equal to Fs, यहां पर क्या है, Fs है, मैं Fs को अगेन रिप्लेस कर दूंगा Kinetic Energy से, ठीक है। So Kinetic energy is equals to 1/2 mv square. ठीक है, I hope आपको ये डेरिवेशन समझ आ गई होगी। ये हमारा बेसिक फॉर्मूला है Kinetic Energy का, kinetic energy is equals to 1/2 mv square. ठीक है, ये फॉर्मूला आपने याद रखना है, ये आगे हर जगह इस्तेमाल होगा। ठीक है, अब क्योंकि Kinetic Energy एक एनर्जी की फॉर्म है तो इसलिए इसका यूनिट भी हम क्या लेंगे, जाउल लेंगे। ठीक है, क्योंकि एनर्जी जो है वो हम जाउल में मेजर करते हैं, that's why हम इसका यूनिट भी हम हमेशा जाउल से रिप्रेजेंट करेंगे। ठीक है, और इसके अलावा Kinetic Energy जो है that is one of the most important long question of this chapter, तो आपने इसको लॉन्ग क्वेश्चन की तरह ही प्रिपेयर करना है। ठीक है, आपने प्रॉपरली इसको एक्सप्लेन करना है डेरिवेशन को लॉन्ग क्वेश्चन में। ये बोर्ड में बहुत बार ये क्वेश्चन आ चुका है एंड एज एन डेफिनेशन भी आ चुका है, डिफाइन Kinetic Energy. ठीक है, तो आपने Kinetic Energy को डिफाइन करना है और नीचे साथ उसका फॉर्मूला आपने लिखना है। ठीक है, I hope आपको लेक्चर समझ आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट बोर्ड पे चलते हैं एग्जाम्पल की तरफ। जी, तो अब हम स्टार्ट करेंगे example number 6.2। A stone of mass 500 gram strikes the ground with the velocity of 20 meter per second. How much is the kinetic energy of the stone at the time it strikes the ground? ठीक है, अब इसमें वो कहना क्या चाह रहा है कि वो कह रहा है कि एक स्टोन है जिसका मास जो है वो 500 ग्राम है और वो 20 मीटर पर सेकंड वेलोसिटी के साथ वो ग्राउंड पर आके स्ट्राइक करता है। ठीक है, अब वो कहता है how much is the kinetic energy of the stone, कि उसकी Kinetic Energy कितनी होगी जब वो ग्राउंड पर आकर स्ट्राइक करेगा। ठीक है, at the time it strike the ground, जब वो ग्राउंड पर आकर स्ट्राइक करेगा वहां पर उसकी Kinetic Energy कितनी होगी। तो Kinetic Energy का फॉर्मूला आपको पता है, kinetic energy is equal to 1/2 mv square। ठीक है, तो पहले हम इसमें से डाटा निकाल लेते हैं। A stone of mass 500 gram, हमें मास दिया गया है 500 ग्राम। अब क्योंकि हम Kinetic Energy सॉल्व कर रहे हैं तो Kinetic Energy में जो मास होता है वो हम किलोग्राम में लेते हैं, तो उसको हम किलोग्राम में कन्वर्ट करेंगे और कन्वर्ट करने के लिए हम 1000 से डिवाइड कर देते हैं, सो it become 0.5 kilograms. ठीक है, उसके बाद हमें वेलोसिटी दी गई है, velocity is equals to 20 metre per second. ठीक है, और हमसे कहा गया है how much is the kinetic energy, तो Kinetic Energy आपने फाइंड करनी है। ठीक है, अब हम सॉल्यूशन की तरफ आते हैं। तो सॉल्यूशन में है kinetic energy is equals to, जो बेसिक फॉर्मूला है हमारा 1/2 mv square। ठीक है, just you have to place the values.
Kinetic energy is equals to 1/2, mass है 0.5 एंड वेलोसिटी है 20, इसका हम स्क्वायर कर लेते हैं, ठीक है। अब 1/2 0.5, इसका जब हम स्क्वायर करेंगे तो वो हो जाएगा 400, और इसको फर्दर जब हम सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा 100 जूल। तो ये है हमारी kinetic energy. So this is the kinetic energy when the stone strikes the ground, ठीक है। तो kinetic energy is equals to 100 joule when the stone strikes the ground. I hope आपको आज का लेक्चर समझ आ गया होगा, एग्जाम्पल भी और हमने जो लेक्चर दिया आपको समझ आ गया होगा। तो नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।